हलो बच्चों तो मैं आपका अपना जेगे सर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं इंडिया के नमबर वन चैनल जो की जेई हिंदी माध्यम में सबसे बड़ा और बैतरी चैनल है तो आज बच्चों हम एक बड़े मुद्दे पर बात करेंगे मेरे पास काफी बच्चो में पेपर दे आएटी जेई का तो क्या हमारे लिए अच्छा है और काफी बच्चे ये भी कहते हैं कि सर हमारे पैरेंट्स कह रहे हैं कि अब आगे तुझे इंग्लिश में पढ़ना है कोलेज में जाने के बाद तो अभी से क्यों ना तू आएटी जेई की तेयारी अंग् की सर हम पिछले 15 सालों से हिंदी माध्यम के शात्र रहे हैं हमने हिंदी माध्यम में ही अपनी पढ़ाई को पूरा किया हैं तो बच्चो आज मैं काफी रीजन बताऊंगा कि क्या हिंदी माध्यम के बच्चे को आईटी जेई की तेयारी अंग्रेजी माध्यम में करनी चाह तो अंग्रेजी माद्यम में आपको बिलकुल भी त्यारी नहीं करनी चाहिए अगर आप हिंदी माद्यम के स्टुडेंट है तो इसके मैं काफी रीजन भी बताऊंगा लेकिन सबसे पहले मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि क्या ये मेरी बात सही है या गलत तो एक बार हम अरुण सर को बला लेते हैं यहां पे जो इन इस्टूडियो में आप तक वीडियो भी पहुचाते और यह पूरी लाइटिंग और यहां पे आप देख रहे हैं बोर्ड वगेरा में अगर कोई भी प्रॉब्लम्स आती है तो वो सब देखते हैं आजए अरुण स सर आज मेरा पढ़ाने का मन नहीं है आप पढ़ाईए तो सर देखे कोशिश करिए पढ़ाने की पढ़ा देगे आपको आज यह पढ़ाएंगे नहीं तो बच्चो जवाब आपको मिल गया अगर मैं बात करूँ अरूर्ण सर की और मेरी हम सर दोनों इसी स्टूडियो में क पाड़ाने का लेकिन इसके पीछे का जो भी चीज होती है वो आप देखते हैं अगर मैं आपको एक बेकार सा केमरा दे दू तो शायद आप उसमें से बहुत अच्छा फोटो ले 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 लेकिन मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं है अब इनका काम ये बहुत बैत तरीके से कर सकता हूं धन्यवास सर आपने प्रैक्टिकली करके हमें बच्चों का काम आसान कर दिया या उनको उनका अंसर दे दिया ठीके ना एक स्टूडियों में काम करने के बाद भी बच्चों में स्वैम का काम बहुत बैतर तरीके से कर सकता हूं और यहां पे जो अपने काम में वो एक्सपर्ट है ठीक है ना हर किसी बच्चे का स्टूडेंड का एक वील पावर होती है कि वो किसी एक चीज में बहुत ज्यादा होता है ठीक है ना। आपने बच्चों पिछले 15 सालों से हंदी माध्यम में अगर त्यारी किये या पढ़ाई किये अब आप से एकदम बोल दिया जाए कि हंदी माध्यम में इसे अंग्री जी माध्यम में तू आय टी ज scripture कर तो आपको मैं मैं बता दू सबसे पहला रीजन जो आई टी जे की तियारी पहले चार महीनों में होती है न वो बहुत ही इंपोर्टेंट होती है क्योंकि उस टाइम आपको पढ़ाया जाता है बैसिक अब आप उस टाइम हिंदी से अंग्रेजी में वर्ड ट्रांसपर कर रहे हो आप सीख र इन मैट्रिक्स तो इन बैसिक चीजों पर आप इतना जादा ध्यान दोगे जिससे की आपके जो इंपोर्टेंट पॉइंट है वो तो खतम हो जाएंगे बैसिक तो आपको समझ में नहीं आएगा और आप सिर्फ यहां पे अंग्रेजी से हिंदी में ट्रांसपर करना ही ठीक है ना आपको सिर्फ यह समझना पड़ेगा स्टार्टिंग में किया इसका मतलब क्या होता है सिर्फ इसके कहने पर आप यह काम मत करिएगा कि सर हमारे दोस्त हमारे साथी या हमारे साथ के बैया दीदी यह कह रहे हैं हमारे पैरेंट्स सर हम पे यह प्रेशर डाल रहे कि आगे तुझे कोलेज में अंग्री माद्यम में तो पढ़ना है इंग्लिश में पढ़ना है पूरी तुझे बीटेक जो करनी है वो इंग्लिश में करनी है हम इंग्लिश में बीटेक तब करेंगे जब हम अपने ड्रीम कोलेज में पहुच पाएंगे अगर हम उस कोलेज में नहीं पोच पाएं तो क्या होगा और दूसरा बच्चों जो सबसे बड़ा रीजन है कि आज से दस साल पहले हिंदी माध्यम के अच्छे सोर्स नहीं थे अच्छी त्यारी नहीं करवाई जाती थी हिंदी में क्योश्चन्स नहीं मिलते थे अगर हम किसी बुक डिपो पे जाते थे इस्टेंशनरी शोप पे जाते थे किताब लेने हिंदी में तो हमें नहीं मिलती थी लेकिन बच्चों आज आपके सामने इतना बहतरीन सोर्से डाउटनट हिंदी माद्यम में जो इतने क्योश्चन्स रखता है कि आपके बच्चों दो साल क्या आने वाले दस साल तक भी आपके क्योश्चन्स खतम नहीं हो सकते जी हाँ बिलकुल सही सुना यहाँ पे बच्चों क्योश्चनों का बंडार मिलता है हिंदी माध्यम में तो आपके पास अब सोर्सेस की कमी नहीं है आपके पास अच्छे टीचर्स हैं जो हिंदी माध्यम में आपको IATJ की तियारी करवाते हैं ठीक है तो अब यह जो सेकंड पॉइंट सा कि अब इस बात की भी टेंशन लेने की जरूत नहीं है कि क्या में आगे आने वाले दो साल या एक साल अगर कोई बच्चा 12 में है तो वो 12 की IATJ की तियारी करता है समय कम होता है तो बच्चों ध्यान रखना क्या आप सिर्फ अंग्रेजी से हिंदी में ट्रां समय की कमी होती है तो बच्चों अब आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि सर हमें हिंदी माद्यम में हमें बुख्स मिलेगी या नहीं सर हमें हिंदी माद्यम में कोई अच्छा टीचर पढ़ाएगा या नहीं क्योंकि अब यह सब चीज़े खतम हो चुके ये प् मंबे से हैं जिन्होंने IIT JEE को क्रेक कर रखाए वो भी हिंदी माध्यम के हिंदी माध्यम से पड़े हुए टीचर है तो बच्चों अब आपको वो टीचर अगर यहां पर तयारी करवा रहे हैं तो डेफिनेटली आपको IIT की जो तयारी है वो हिंदी में करनी चाहिए आप लिए फाइदा होता है आपने सुना होगा दोनी जो कीपरिंग करते हैं ठीक ना उनका रियक्शन टाइम जैसे बोल आती है और वो सीधा क्या कर देते आउट कर देते पॉइंट पॉइंट सेकिंड में थे पॉइंटों में मिली सेकिंड में मिली सेकिंड इतना जल्दी से माइंड यह कब करेगा आपका माइंड की रियेक्शन टाइम कैसे जल्दी अगर आपको क्योश्चन पेपर आप देने गए जही का आपने क्योश्चन पड़ा इंग्लिश में अब आप उसको पहले तो हिंदी में सोच रहे हैं पता चला एक मिनट तो हमें इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसपर करने में लग गया क्योंकि आपने पिछले 15 साह से त्यारी किये हिंदी में ठीकर ना पूरा 12 तक हम हिंदी में पढ़ें अब हमें अंग्रेजी में हम जेई की त्यारी करने जा रहे हैं तो बच्चों आप पहले क्योश्चन को समझोगे फिर उस को श करोगे जिससे की आपका बहुत बड़ा लोस हो सकता है जेई के एकजाम में हर किसी स्टूडेंट्स या कोई भी कोई भी यहां पे व्यक्ति हो ठीकर ना इनसान हो उसकी अपनी वील पावर होती है अगर कोई योद्दा भी होता है तो वो अपना शस्त्र अपने साथ रखत है क्योंकि उसको पता है कि इस सस्त्र से में कोई भी जंग जीश सकता हूँ तो आपकी ये बच्चों जो सबसे बड़ा शस्त्र है न हो वहिए बच्चों हिंदी मागधियम ब् grant को सई सुना हिंधी आपका बहुत बड़ा शस्त्र है और आपको मैं बताना चाहऊंगा अग ले रख दिया तो हो सकता है कि बच्चो आप से IIT JEE ना करे को तो यहाँ पर अब मैं कहूंगा कि इसका अंसर बच्चो आपको मिल चुका होगा और अगर हम हिंदी माध्यम के शात्र हैं तो हमें तयारी भी किसमे करनी चाहिए हिंदी माध्यम में ना कि सर हिंदी से हमें भी कह रहा है कि तुझे आगे चलके पढ़ना तो अंग्रेजी में है लेकिन मेरे को वहाँ पे पहले पोचना तो पढ़ेगा अगर में वहाँ पे पोची नहीं पाया तो मेरा क्या मतलब इस दो साल की त्यारी करने का ये बात को समझना बच्चों बहुत ही जरूरी है मैं 10 तक हिंदी में पढ़े और 11 के बाद अंग्रेजी माध्यम में ट्रांसपर या उन्होंने त्यारी करना स्टार्ट कर दिया और उनका सेलेक्शन नहीं हुआ नहीं हुआ उनका सेलेक्शन तो यहाँ पे बच्चों मैं आपको बताना चाओंगा जो आपका असली शस्त्र है उसको आपको रखना नहीं है उसको अपने साथ लेके चलना है और तभी हम IATJE को क्रेक कर सकते हैं तो बच्चों आई होप आपको आज का सेशन अच्छा लगाओगा और अब आपको IATJE की त्यारी करवाने के लिए हिंदी माध्यम में बहुती शांदार प्लैटफोर्म है जो की डाउटनट है ठीक है तो अब बच्चों यहां पे आपके पास किताबें आपके पास क्योश्ण्स आपके पास लाईव लेक्चर आपके पास कितने भी हिंदी माध्यम में लेक्चर अवेलेबल हो जाते हैं हमारे इस प्लैटफ Also अब आपको सृफ और श्रीप इस ब करना है तो आई हो बच्चों आज का सेशन आपके लिए काफी उपयोगी होगा ये सेशन टैंथ से बच्चा अगर 11 में जाता है या जेई की त्यारी करता है ड्रॉपर है 12 में उन सभी के लिए इंपोर्टेंट है ठीक है तो मिलते हैं बच्चों नेक्स सेशन में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप किस माद्यम से बिलोंग करते हैं और आप किस माद्यम में तैयारी करना चाहते हैं अगर सेशन अच्छा लगा हो तो सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा दन्यवाद।